प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
दीन का बंधु दीन का सिंधु, हर का स्वामी लाचार का प्रेमी।
दीन का बंधु दीन का सिंधु, हर का स्वामी लाचार का प्रेमी।
महिमा उसकी बुद्धि से बाहर,
महिमा उसकी बुद्धि से बाहर।
वही हमारा परमेश्वर है, वही हमारा परमेश्वर है। आओ प्यारो शरण मसीह की,
आओ प्यारो शरण मसीह की।
वही हमारा परमेश्वर है,
वही हमारा परमेश्वर है।
आज का संदेश प्रभु का दास David P Isaac Gujarat से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
परमेश्वर के नाम में स्तुति हो। मॉर्निंग वॉइस द्वारा सुनने वाला तमाम हमारा श्रोतागणों को प्रभु यीशु मसीह के धनी नाम में प्रभात वंदन अर्पण करता हूँ। आज का मनन के लिए पहले इतिहास इक्कीस अध्याय का छब्बीस पच्चीस कलम आप लोगों को सामने पढ़ के मैं सुनाना चाहता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। राजा दाऊद ने ओर्नान से कहा, सो नहीं, मैं अवश्य इसका पूरा दाम ही देकर इसे मोल लूंगा। जो तेरा है उसमें यहोवा के लिए नहीं लूंगा और न समोत का होमबलि चढ़ाऊंगा। तब दाऊद ने उस स्थान के लिए ओर्नान, ओर्नान को छह सौ शेकेल सोना, आ, तिल कर दिया है। और हम बढ़ते हैं, और जो अब्राहम जो आराधना अर्पण करने के लिए चाहता था, उस समय जो सच्ची आराधना किसी भी प्रकार का बहुमूल्य चीज चढ़ाने के द्वारा होनी चाहिए। अब्राहम के लिए अपना एकलौता पुत्र इसहाक बहु, बहुमूल्य था।
उस बहुमूल्य भेंट को अब्राहम ने चढ़ाया था, वो हम उत्पत्ति पुस्तक बाईस में हम पढ़ते हैं। इस संबंध में दाऊद ने एक दूसरी एक भाग जो ओर्नान, ओर्नान से जो कुछ कहा वह ध्यान देना लायक है। मैं इसका पूरा दाम ही लेकर इसे मोल लूँगा, जो तेरा है उसे मेरा, अ, यहोवा के लिए नहीं लूँगा, और ना सो-, ना सुत मौत का, अ, जो होमबलि चढ़ाऊँगा। तब दाऊद ने उस स्थान के लिए ओर्नान को छह सौ शेकल सोना तोल कर दिया है। दाऊद ने एक वेदी बनाई और होमबलि और, अ, मेल बलि चढ़ाकर यहोवा से प्रार्थना की और उसे होमबलि की वेदी पर स्वर्ग से आग गिराकर उसकी सुन ली। और हम बढ़ते हैं ट्वेंटी सिक्स्थ कलम में हम बढ़ते हैं। परमेश्वर बहुमूल्य आराधना को ग्रहण करते हैं। मरियम ने प्रभु यीशु के लिए बहुमूल्य इत्र चढ़ाया। हम, अ, अ, लूका रे-, मरकुस रचित सुसमाचार चौदह अध्याय में हम पढ़ते हैं। जो मरियम परमेश्वर के लिए, प्रभु यीशु मसीह के लिए एकदम परफ्यूम्ड एक इत्र दिया है, not polluted, जो दुर्गंध वाला नहीं है, एकदम सुगंध वाला जो दिया है, अर्थात बहुमूल्य वस्तु देकर मरियम प्रभु यीशु मसीह को आराधना किया है। आराधना में जो अलगाव की आवश्यकता है, दूसरी एक बात है जो अब्राहम ने अपने सेवकों से कहा, गधे के पास यही ठहरे रहो, यह लड़का और ये मैं वहाँ तक जाकर और दंडवत करके फिर तुम्हारे पास लौट आएँगे। उत्पत्ति पुस्तक में हम पढ़ते हैं बाईस अध्याय का पांचवा कलम में, और वो आयत में इस प्रकार हम पढ़ते हैं, अब्राहम कहते हैं, मैं और मेरा जो लड़का जो आराधना करके वापस लौटेंगे।
प्यारों, एक बहुत बड़ा एक विश्वास के साथ पिता पुत्र मोरिया में जाने का एक सीन, एक तस्वीर हमारे सामने है। परमेश्वर की संतानों को आराधना करने का अधिकार दिया गया है, सेवकों को नहीं। भजन संहिता उनतीस पहले कलम में लिखा है, हे परमेश्वर के पुत्रों, यहोवा का गुणानुवाद करो। और आराधना परमेश्वर की महिमा के लिए और हमारी आशीष का कारण होगा। और आराधना में और जो मैं आराध आराधक की कोई महिमा नहीं, आराधना के योग्य परमेश्वर ही की जो महिमा है, वो बहुत ध्यान रखने का एक विषय है। प्यारों, आज हम इस सुबह समय में वो थोड़ा याद रखने का है, जो आराधना करने वाला व्यक्ति को का, क्या कहीं इम्पोर्टेंट नहीं है, और परमेश्वर को पूरा इम्पोर्टेंस और प्राधान्यता देने का है। इधर हम बढ़ते हैं, धन्यवाद के बलिदान का चढ़ाने का चढ़ाने वाला मेरी महिमा करता है। भजन संहिता पच्चीस तेईस में इस प्रकार हम पढ़ते हैं, बलि चढ़ाने के बाद और जो अब्राहम से परमेश्वर ने कहा, मैं निश्चय मुझे आशीष दूँगा और निश्चय तेरे वंश को आकाश के तारागण समुद्र के तीर की बालू के, किनकों के जो समान और जो अनगिनत करूँगा, और तेरे वंश अपने शत्रुओं के नगरों का अधिकारी होगा, और पृथ्वी की सारी जातियों अपने को तेरे वंश को कारण धन्य मानेंगी, क्योंकि तूने मेरी बात मानी है। उत्पत्ति पुस्तक में हम पढ़ते हैं बाईस अध्याय की सत्रह और अठारह पद में हम पढ़ सकते हैं। प्यारों, एक शब्द में जल्दी बोल के समाप्त करना चा, चाहता हूँ। आराधना के एक महत्व है। परमेश्वर ने मूसा के द्वारा दस आज्ञाएँ दी हैं। सर्वप्रधान प्रथम आज्ञा आराधना संबंधी है। तो मुझे छोड़ दूसरे को ईश्वर करके ना माना। और हम पढ़ते हैं निर्गमन की पुस्तक बाईस सॉरी बीस अध्याय की तीसरा पद में, यहोवा जिसके नाम जलनशील है। वह जल उठाने वाला परमेश्वर है। निर्गमन जो 34 वर्स 14 में उस हम पढ़ते हैं। आराधना का जो महत्व समझकर सिखाने के लिए परमेश्वर ने जंगल में मिलाव वाला तंबू और उसके बाद मंदिर के दिया है। मिलाव वाले तंबू के निर्माण का नमूना परमेश्वर ने मूसा को दिखाया। उस प्रकार मूसा ने जो बनवाया। बलि चढ़ाने और यहोवा के जो पर्व मानने के विधि और नियम परमेश्वर ने उन्होंने दिए थे। आराधना मनुष्य के खोज नहीं, परमेश्वर की जो उत्तम योजना है। जब इसराइल मूर्ति पूजा में मगन हो गया, तब परमेश्वर ने उन्होंने दुनिया के चारों ओर तितर बितर कर दिया है। प्रभु यीशु के दूसरा आगमन के बाद स्वर्ग में आराधना का एक भव्य दर्शन हम देखते हैं। प्रकाशित वाक्य अध्याय में चार और पांच में हम देख सकते हैं परमेश्वर के लोग स्वर्ग में युगा युग उसकी आराधना करते रहेंगे। प्रभु इन वचनों द्वारा हमको अनुग्रह और आशीष दे।